हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी जो वार्षिक परीक्षा है वो भी अच्छे से संपन्न हो चुकी होगी और कई सारे राज्यों के अंदर अभी परीक्षा होने बाकी है। उम्मीद करता हूँ आपकी परीक्षा भी बहुत अच्छे से संपन्न होगी। तो आज से हम कक्षा 10 विज्ञान विषय की नवीनतम पाठ्यक्रम 2024-25 के अनुसार क्लासेस शुरू कर रहे हैं, जिसमें आज हम आपके अध्याय 1 रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण की संपूर्ण व्याख्या को बहुत अच्छे से समझेंगे और उसके बाद हम इसके पाठ के भीतर दिए गए प्रश्न और फिर अभ्यास के प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे। साथ ही साथ आपको यहाँ पर सभी प्रकार के जो नोट्स है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे Telegram Channel पर उपलब्ध करवाए जाएंगे। हमने गणित विषय की क्लासेस आपके नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार पहले से शुरू कर दी है। मैं उसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर आप गणित विषय की क्लासेस भी आराम से देख सकते हैं। तो आप सबकी इसी उम्मीद के साथ कि आपकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी बहुत ही बेहतरीन ढंग से होगी और आप अपनी कक्षा 10 की बोर्ड परीक्षा 2025 में बहुत ही अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होंगे, इसी उम्मीद के साथ हम आज से आपकी विज्ञान विषय की क्लासेस शुरू कर रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं पदार्थ के अंदर परिवर्तन की, कि प्रकृति में हमें अलग-अलग तरह के पदार्थ देखने को मिलते हैं। पदार्थ क्या होता है आप सब जानते हैं। ऐसी कोई भी वस्तु जिसका क्या होता है, जिसका कुछ न कुछ द्रव्यमान होता है, ऐसी कोई भी वस्तु जिसका कुछ न कुछ द्रव्यमान होता है और क्या होता है, आयतन होता है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम पदार्थ कहते हैं। पदार्थ की विशेषता क्या है कि ऐसी कोई भी वस्तु जिसका कुछ न कुछ द्रव्यमान होता है और क्या होता है, आयतन होता है, उसे हम कहते हैं आपका पदार्थ। अब प्रकृति में पदार्थ के अंदर जो परिवर्तन है वो दो तरीकों से हो सकता है, या तो पदार्थ की भौतिक अवस्था में परिवर्तन या फिर पदार्थ के रासायनिक गुणों में परिवर्तन। यानी कि पदार्थ में दो तरह का परिवर्तन देखने को मिलता है, पहला भौतिक परिवर्तन और दूसरा आपका रासायनिक परिवर्तन। अब हम बारी-बारी से समझते हैं कि भौतिक परिवर्तन क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन क्या होता है। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं आपके भौतिक परिवर्तन की। किसकी बात कर रहे हैं? सबसे पहले बात कर रहे हैं भौतिक परिवर्तन की। तो देखो, पदार्थ के भौतिक गुण क्या होते हैं? तो किसी पदार्थ का आकार, उसकी आकृति, आमाप, रंग और उसकी अवस्था, ये जो गुण हैं वो उसके क्या कहलाते हैं, भौतिक गुण कहलाते हैं। किसी भी पदार्थ का आकार, आकृति, रंग और अवस्था, ये पदार्थ के कौन से गुण कहलाते हैं, भौतिक गुण। तो भौतिक परिवर्तन क्या होगा? वह परिवर्तन जिसमें किसी पदार्थ के भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है उसे कहते हैं भौतिक परिवर्तन। ऐसा परिवर्तन जिसमें केवल पदार्थ के भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है उसे कहते हैं भौतिक परिवर्तन। अगला बिंदु है कि जो भौतिक परिवर्तन है वो सामान्यतः उत्क्रमणीय होता है। उत्क्रमणीय का मतलब है ये दोनों दिशाओं में संपन्न होता है। जैसे ए से अगर बी बना तो वापस बी से ए भी बन सकता है। उत्क्रमणीय का मतलब है कि ये दोनों दिशा में संपन्न होता है। दोनों दिशा में क्या होता है? दोनों दिशा में संपन्न होता है। ऐसे परिवर्तन में कोई नया पदार्थ नहीं बनता है। लेकिन ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि भौतिक परिवर्तन में उसके केवल भौतिक गुणों में बदलाव होता है, कोई नया पदार्थ वहां पर नहीं बनता है। जैसे उदाहरण की बात करें, जैसे आपने किसी धातु की छड़ को क्या किया है, गर्म किया है। जैसे आपने किसी धातु की छड़ को क्या किया, गर्म किया। अब वो छड़ कुछ समय के लिए गर्म होगी, यानी उसकी अवस्था में हो सकता है परिवर्तन हो गया या उसके ताप में परिवर्तन हो गया, है ना, लेकिन कुछ समय बाद वो वापस अपनी मूल अवस्था के अंदर आ जाएगी। फिर दूसरा है पदार्थों की अवस्थाओं में होने वाले परिवर्तन। पदार्थ की अवस्थाओं में होने वाले परिवर्तन जैसे गलन, हिमन, वाष्पीकरण, संघनन और ऊर्ध्वपातन। ये क्या है? ये पदार्थ की अवस्थाओं में परिवर्तन है। जैसे ठोस से द्रव, ठोस से द्रव यानी गलना हो गया, लेकिन वापस कुछ समय के बाद आप द्रव को वापस ठोस के अंदर बदल सकते हो। इसी तरह हिमन, हिमन मतलब द्रव का किसमें बदलना, ठोस में बदलना, तो वापस ठोस द्रव के अंदर बदल सकता है। फिर वाष्पीकरण, वाष्पीकरण का मतलब द्रव का किसमें बदलना, वाष्पों में बदलना। फिर संघनन यानी कि वाष्प का किसमें बदलना, द्रव में बदलना। फिर ऊर्ध्वपातन यानी ठोस का सीधे गैस में बदलना। तो ये जो पदार्थ की अवस्था में होने वाले परिवर्तन हैं, ये कैसे होते हैं? ये आपके उत्क्रमणीय होते हैं। कैसे होते हैं? उत्क्रमणीय होते हैं, जो कुछ समय बाद वापस अपनी मूल अवस्था के अंदर आ जाते हैं। इसी वजह से हम कहते हैं कि जो आपका भौतिक परिवर्तन होता है वो कैसा होता है? वो आपका अस्थायी परिवर्तन होता है। कैसा परिवर्तन होता है? अस्थायी परिवर्तन होता है। ठीक है, तीसरा उदाहरण है धातु की छड़ की छड़ या पदार्थों में उत्पन्न विकृति। जैसे आपने किसी धातु की छड़ को मोड़कर उसकी आकृति बदल दी, अब आप चाहे तो उसकी आकृति को पुनः पुरानी वाली अवस्था के अंदर ला सकते हैं। फिर अगला, जल में लवण एवं शर्करा का घुलना। जल के अंदर लवण और शर्करा का घुलना। तो अगर आपने जल के अंदर लवण या शर्करा को घोल दिया है तो वापस आप उसको अलग-अलग कर सकते हो। तो ये कुछ उदाहरण है भौतिक परिवर्तन के। जैसे यहाँ पर कुछ और उदाहरण दिए हुए हैं, जैसे ब्रेकिंग ग्लास, ग्लास का टूटना, तो आप ग्लास को वापस जोड़ के उसकी पुरानी अवस्था में यानी मूल अवस्था के अंदर ला सकते हो। मिक्सिंग कैंडल्स, कैंडल्स को मिलाना, तो वापस इनको आप अलग-अलग भी कर सकते हो कि वापस इनको हम अलग-अलग कैसे करेंगे। ठीक है, आगे बात करें, अगला उदाहरण है आपका, वो है श्रेडिंग पेपर, यानी जैसे पेपर को काटना या पेपर को मोड़ना या पेपर की प्रिंटिंग देना, ये कुछ। फिर है फोल्डिंग पेपर, पेपर को फोल्ड करना। ठीक है।
ठीक है, इसी तरह मेल्टिंग आइस यानी बर्फ का पिघलना, फिर चॉपिंग वुड यानी लकड़ी को काटना, फिर कटिंग हेयर बालों को काटना, फिर ड्राई आइस सबमिलेशन, फिर बॉइलिंग वाटर पानी को उबालना, ब्रेकिंग एग अंडों को तोड़ना। तो ये जितने भी प्रकार के उदाहरण आपको सामने दिए हुए हैं वहां पर क्या हो रहा है, आपका भौतिक परिवर्तन हो रहा है। तो यहाँ से हमने क्या देखा कि भौतिक परिवर्तन के अंदर पदार्थ के केवल भौतिक गुणों के अंदर ही परिवर्तन होता है। ये परिवर्तन कैसा होता है, उत्क्रमणीय यानी दोनों दिशाओं में संपन्न होता है, यानी अस्थायी होता है। ऐसे परिवर्तन में कोई नया पदार्थ नहीं बनता है। ये महत्वपूर्ण विशेषता है और हमने इसके बहुत सारे उदाहरण भी देख लिए। आगे बढ़ते हैं, दूसरा है आपका रासायनिक परिवर्तन। तो ऐसा परिवर्तन जो किसी पदार्थ के रासायनिक गुणों में परिवर्तन करता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं रासायनिक परिवर्तन। इस प्रकार के परिवर्तन में पदार्थ को वापस उसी अवस्था में प्राप्त नहीं किया जा सकता है, यानी ये कैसा होता है, ये परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होता है। कैसा होता है, अनुत्क्रमणीय, मतलब केवल और केवल एक दिशा में संपन्न होता है। कैसा परिवर्तन होता है, अनुत्क्रमणीय, ये एक दिशा में संपन्न होता है। यानी अगर आपने ए से बी बना दिया तो वापस बी से ए नहीं बन सकता है। ठीक है, तो इस प्रकार का परिवर्तन क्या कहलाता है, रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। जैसे कुछ उदाहरण की बात करूं, पहला उदाहरण है पदार्थों का दहन। यानी अगर आपने किसी पदार्थ को जला दिया तो आप चाहकर भी उसे पुनः उसकी मूल अवस्था में वापस प्राप्त नहीं कर सकते हैं। दूसरा है जैसे कोयला, पेट्रोल, डीजल, लकड़ी आदि का दहन, ये भी कौन सा परिवर्तन है, रासायनिक। तीसरा, श्वसन और प्रकाश संश्लेषण की जो अभिक्रिया होती है वो भी क्या है आपका रासायनिक परिवर्तन। फलों का पकना, ये भी रासायनिक परिवर्तन है। दूध से दही का बनना और दूध का फटना, ये भी रासायनिक परिवर्तन है। धातुओं का संचारण यानी धातुओं के ऊपर जंग लगना या उनकी ऊपरी परत का नष्ट होना, ये भी रासायनिक परिवर्तन है। कटे हुए सेब का भूरा होना, ये भी रासायनिक परिवर्तन है। और किण्वन होना, ये भी रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। ठीक है, यहाँ पर कुछ और उदाहरण दिए हुए हैं, जैसे बर्निंग वुड, लकड़ी का जलना, फिर rotating fruit, baking cake, cake बनाना, rusting metal, using a battery, जैसे बैटरी का उपयोग करना तो बैटरी के अंदर भी रासायनिक परिवर्तन होता है। डाइजेशन यानी पाचन, फिर सोरिंग मिल्क, फिर एक्सप्लोडिंग फायरवर्क्स यानी पटाखों का फूटना, कुकिंग एन एग अंडों का पकाना, और फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण। ये जितने भी उदाहरण हैं ये सब आपके रासायनिक परिवर्तन के क्या है, उदाहरण है। अब हम आगे बात करते हैं आपके भौतिक और रासायनिक परिवर्तन में अंतर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि भौतिक और रासायनिक परिवर्तन में अंतर क्या है। तो पहले बात करते हैं, एक तरफ हमने लिखा है भौतिक परिवर्तन और दूसरे तरफ है हमने रासायनिक परिवर्तन लिखा है।
देखो, भौतिक परिवर्तन में हमने देखा कि पदार्थ के केवल भौतिक गुण जैसे अवस्था, आकार, रंग या उसकी आकृति के अंदर क्या होता है, परिवर्तन होता है। पदार्थ के केवल भौतिक गुण, अवस्था, आकार या फिर रंग के अंदर क्या होता है, परिवर्तन होता है। वही रासायनिक पदार्थ में परिवर्तन में तो पदार्थ के जो रासायनिक गुण हैं और जो रासायनिक संगठन है उनमें परिवर्तन से प्रारंभिक पदार्थ से पूर्णतः भिन्न होता है। यानी कि रासायनिक परिवर्तन के अंदर जो बनने वाला नया पदार्थ होता है उस पदार्थ के रासायनिक गुण और उसमें जो घटक है उनका जो संगठन है वो उसकी मूल पदार्थ से बिल्कुल क्या होता है, अलग होता है। दूसरा पॉइंट है कि जो भौतिक परिवर्तन है वो अस्थायी होता है। कैसा होता है? अस्थायी। जबकि रासायनिक परिवर्तन कैसा होता है? स्थायी होता है। तीसरा, भौतिक परिवर्तन में किसी भी नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता है। वही रासायनिक पदार्थ में एक नए गुणों वाले पदार्थ का क्या होता है, निर्माण होता है। भौतिक परिवर्तन में इसमें पुनः प्रारंभिक पदार्थ प्राप्त हो सकता है, यानी अगर आपने ए से बी बना दिया है तो वापस आप बी से ए भी बना सकते हो। लेकिन रासायनिक परिवर्तन में पुनः प्रारंभिक पदार्थ प्राप्त नहीं कर सकते, यानी अगर आपने ए से बी बना दिया तो वापस आप बी से ए नहीं बना सकते हैं। ये होता है रासायनिक परिवर्तन में। जैसे भौतिक परिवर्तन के कुछ उदाहरण, जल का वाष्पीकरण, फलों से सलाद बनाना, ये क्या है, भौतिक परिवर्तन के उदाहरण है। रासायनिक परिवर्तन, लोहे पर जंग लगना, लोहे पर जंग लगना, दूध से दही बनना, ये आपके रासायनिक परिवर्तन के कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण हैं। उम्मीद करता हूं पूरी बातें आपको अच्छे से समझ में आई होगी कि भौतिक और रासायनिक परिवर्तन में क्या अंतर है। आगे बढ़ते हैं, अब हम पढ़ते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है। इसकी बात कर रहे हैं रासायनिक अभिक्रिया की, कि रासायनिक अभिक्रिया होती क्या है। तो दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक या एक से अधिक नए गुणधर्म वाले पदार्थों का निर्माण करते हैं, ऐसी अभिक्रिया को हम कहते हैं रासायनिक अभिक्रिया। एक ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से ज्यादा पदार्थ मिलके एक या उससे अधिक नए गुणधर्म वाले, नए गुणों वाले पदार्थ का निर्माण करते हैं, तो उस अभिक्रिया को कहते हैं रासायनिक अभिक्रिया। जैसे उदाहरण की बात करें तो उदाहरण आपके सामने है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर जल का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो यहां पर देखो, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन इन दोनों के मिलने से, ये दोनों कैसी है, ये दोनों गैस है, हाइड्रोजन भी गैस है और आपकी ऑक्सीजन भी गैस है। तो इन दोनों गैसों के मिलने से एक नए गुणों वाला पदार्थ क्या बन रहा है, जल, जो कैसा है, आपका लिक्विड है। कैसा है, लिक्विड यानी कि द्रव है। तो यहां पर क्या हुआ, दो पदार्थों के मिलने से एक नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण हुआ है, जिसके गुण उसके मूल पदार्थों से बिल्कुल क्या है, अलग है।
इसी तरह दूसरा उदाहरण है कागज का जलकर राख होना। कागज का जलकर राख होना, तो देखो कागज के जलने से क्या बनेगी, राख बनेगी। अब कागज के जलने से जो राख बनेगी तो राख के जो गुण धर्म है वो कागज की तुलना में बिल्कुल क्या होंगे, अलग होंगे। और किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को भौतिक विधियों से उलट नहीं किया जा सकता है। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को भौतिक विधियों की मदद से वापस उल्टा नहीं किया जा सकता है, यह आपको हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये पॉइंट क्या लिखा हुआ है कि कोई भी जो रासायनिक अभिक्रिया है उसको हम भौतिक विधियों की मदद से क्या नहीं कर सकते, उसको उलट नहीं कर सकते। यानी अगर आपने ए से बी बना दिया किसी रासायनिक अभिक्रिया की मदद से, तो किसी भी भौतिक तरीके से इसको आप वापस बी से ए नहीं बना सकते हैं, ठीक। आगे बात करें रासायनिक अभिक्रिया में प्रेक्षण, यानी एक रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किस तरह के परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। तो रासायनिक अभिक्रिया के दौरान पदार्थों में हमें निम्न प्रकार के परिवर्तन देखने को मिलते हैं, जैसे पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन, दूसरा पदार्थ के रंग में परिवर्तन, तीसरा तापमान में परिवर्तन और चौथा गैस का उत्सर्जन। यानी एक रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी भी पदार्थ के अंदर हमें ये चार प्रकार की स्थिति देखने को मिल सकती है। या तो हो सकता है उसकी अवस्था में परिवर्तन हो, उसके रंग में परिवर्तन हो, तापमान में परिवर्तन हो, अथवा वहां पर क्या हो, गैस का उत्सर्जन हो। जैसे अवस्था में परिवर्तन की बात करूं तो यहाँ पर आपके सामने उदाहरण दिया हुआ है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये दोनों गैसीय अवस्था में है और इन दोनों को मिलाने से जल बन रहा है जो कि आपकी द्रव अवस्था में है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर अवस्था में परिवर्तन हो रहा है। इसी तरह रंग में परिवर्तन, तो रंग में परिवर्तन की अगर मैं बात करूं, जैसे कागज है तो कागज सामान्यतः कौन से रंग का होता है, कागज सामान्यतः सफेद रंग का होता है। कौन से रंग का होता है, सफेद रंग का। और जब आप कागज को जला दोगे तो इससे क्या बनेगी, इससे बनेगी राख। और राख जनरली कौन से रंग की होगी, काले रंग की, है ना। तो यहाँ पर किसमें परिवर्तन हो रहा है, रंग में परिवर्तन हो रहा है। किसमें परिवर्तन हो रहा है, रंग में परिवर्तन हो रहा है। उसी तरह तापमान में, जैसे कागज को हमने गर्म किया तो इसके तापमान में क्या हुआ, परिवर्तन हुआ। और यहाँ पर कागज को जलाने पर क्या होगी, गैस यानी कि ऊष्मा अथवा ऊर्जा का उत्सर्जन भी होगा। तो एक रासायनिक अभिक्रिया के दौरान ये चार प्रकार के परिवर्तन हमें देखने को मिल सकते हैं। चलिए बारी बारी से इनके हम कुछ और उदाहरण को डिस्कस करते हैं। पहला है अवस्था में परिवर्तन, पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन। तो रासायनिक अभिक्रिया में अवस्थाओं का क्या होता है, परिवर्तन होता है। जैसे मैग्नीशियम फीते यानी रिबन को ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाने पर किसका निर्माण होता है, मैग्नीशियम चूर्ण का निर्माण होता है। तो यहाँ पर जब मैग्नीशियम और ऑक्सीजन की अभिक्रिया करवाएगी तो क्या बना आपका, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो यहाँ पर इसकी अवस्था में क्या हो रहा है, हमें परिवर्तन देखने को मिल रहा है, ठीक। फिर दूसरा है रंग में परिवर्तन।
तो रासायनिक अभिक्रिया में रंग का परिवर्तन भी होता है, जैसे कॉपर सल्फेट का विलयन, कॉपर सल्फेट मतलब C U S O four, copper sulphate का विलयन का जो रंग है वो कैसा होता है? नीला। परंतु लोहे की कील इसके अंदर डालने पर उसका रंग कैसा हो जाता है? भूरा। अतः रासायनिक अभिक्रिया में रंग का परिवर्तन होता है। यहाँ पर उदाहरण दिया हुआ है और चित्र भी दिया हुआ है कि जब कॉपर सल्फेट की अभिक्रिया फेरस के साथ करवाई जाती है तो क्या बनता है? फेरस सल्फेट बनता है और क्या बनता है? कॉपर। और इस फेरस सल्फेट की बनने की वजह से इसका जो विलयन का नीला रंग था वो कैसा हो जाता है? भूरा हो जाता है। यहाँ पर जैसे एक परख नली है जिसमें कॉपर सल्फेट का विलयन भरा हुआ है, सी यू एस ओ फोर का विलयन, इसमें तांबे की एक परत लगी हुई है और इसमें हम क्या डाल रहे हैं? लोहे की किल डाल रहे हैं। तो यहाँ पर जो नया विलयन बनेगा फेरस सल्फेट, उसका रंग कैसा होगा? उसका रंग भूरा होगा। इससे हमें ये पता लग रहा है कि रासायनिक परिवर्तन के दौरान पदार्थ के रंग में भी परिवर्तन होता है। आगे बात करें तापमान में परिवर्तन, तो रासायनिक अभिक्रिया में ताप का परिवर्तन भी होता है। जैसे तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के अंदर, सल्फ्यूरिक अम्ल मतलब एच टू एस ओ फोर जिसे हम अम्लों का राजा कहते हैं, उसमें अगर हम दानेदार जिंक डाल दे, क्या डाल दे? जिंक, दानेदार जिंक डाल दे जेड एन, तो पात्र क्या हो जाता है? गर्म हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि इस अभिक्रिया में तापमान का क्या हुआ है? तापमान का परिवर्तन हुआ है। फिर अगला है गैस का उत्सर्जन। तो रासायनिक अभिक्रिया में गैस का उत्सर्जन भी होता है। रासायनिक अभिक्रिया के अंदर गैस का उत्सर्जन भी होता है, क्योंकि जो तनु सल्फ्यूरिक अम्ल है उसके अंदर हम दानेदार जिंक को डालते हैं तो वहां पर कौन सी गैस बाहर निकलती है? हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। जैसे यहाँ पर अभिक्रिया दी हुई है कि तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के अंदर जब हमने जिंक को मिलाया तो क्या बन रहा है? जिंक सल्फेट बन रहा है और आपकी हाइड्रोजन गैस क्या हो रही है? बाहर निकल रही है। तो इस तरह हमने देखा कि यहाँ पर जो आपका एक फ्लास्क दिया हुआ है जिसमें यहाँ पर दानेदार जिंक है, यहाँ पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का विलयन है, ये आपका एक शंक्वाकार फ्लास्क है, यहाँ पर कांच की नली है और यहाँ से अभिक्रिया के दौरान कौन सी गैस निकल रही है? आपकी हाइड्रोजन गैस निकल रही है। तो इस तरह हमने देखा कि पदार्थ की जो पदार्थ के अंदर जब रासायनिक परिवर्तन होता है या रासायनिक अभिक्रिया होती है तो हमें मुख्यतः चार प्रकार के परिवर्तन देखने को मिलते हैं। या तो उसकी अवस्था में परिवर्तन, या उसके रंग में परिवर्तन, या उसके तापमान में परिवर्तन, या उसके अंदर गैसीय उत्सर्जन या गैसीय अवशोषण की घटना देखने को मिलती है। ठीक, आगे बढ़े, दैनिक जीवन में होने वाली रासायनिक अभिक्रियाएं। तो दैनिक जीवन में हमारे कई सारी रासायनिक अभिक्रिया हम दिन प्रतिदिन देखते हैं, जैसे भोजन का पाचन करना, भोजन का पाचन एक रासायनिक अभिक्रिया है। दूसरा श्वसन, श्वसन भी एक रासायनिक अभिक्रिया है। तीसरा लोहे पर जंग लगना। चौथा दूध से दही का बनना। पांचवा अंगूर का किण्वन होना। छठा कागज का जलना। सातवां वाष्पीकरण की घटना।
आठवां ऊर्ध्वपातन, नौवां आसवन और दसवां है अपकेंद्रीकरण। ठीक है, ये जितने भी उदाहरण दिए गए हैं ये सब रासायनिक अभिक्रियाओं के क्या है, उदाहरण है। बाष्पीकरण क्या होता है आप सबको पता है, द्रव का किसमें बदलना, द्रव का वाष्प में बदलना, वो क्या कहलाता है, द्रव का वाष्प में बदलना वाष्पीकरण कहलाता है। ऊर्ध्वपातन क्या होता है, ऊर्ध्वपातन होता है ठोस का सीधे गैस में बदलना और गैस को ठंडा करने पर पुनः किसमें बदलना, ठोस में बदलना। इसी तरह आसवन और जो अपकेंद्रीकरण विधि है ये भी आपकी रासायनिक अभिक्रिया के ही उदाहरण है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं वो है कि एक रासायनिक अभिक्रिया के अंदर कौन-कौन से घटक होते हैं, एक रासायनिक अभिक्रिया किन किन से मिलकर बनी होती है। तो रासायनिक अभिक्रिया के अंदर पहली चीज आती है वो है अभिकारक, यानी ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में क्या लेते हैं, भाग या हिस्सा लेते हैं, उन्हें कहते हैं अभिकारक। जैसे यहाँ पर चित्र में दिख रहा है कि यहाँ पर ए और बी के मिलने से क्या बन रहा है, ए बी। तो अभिक्रिया किसके बीच में हो रही है, ए और बी के बीच में। तो ये जो ए और बी है ये क्या है, आपके अभिकारक है। क्या है, ए और बी आपके अभिकारक है। फिर उत्पाद, तो ऐसे पदार्थ जिनका निर्माण रासायनिक अभिक्रिया में होता है उसे कहते हैं उत्पाद। जैसे यहाँ पर चित्र में दिख रहा है कि ए और बी के मिलने से या ए और बी के बीच अभिक्रिया होने से क्या बन रहा है, ए बी बन रहा है। तो ए बी क्या है, ए बी आपका उत्पाद है। क्या है, ए बी आपका उत्पाद है, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रही है, यहाँ पर आपकी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। तो वे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं उन्हें अभिकारक कहते हैं, और रासायनिक अभिक्रिया के कारण जो नए पदार्थ का निर्माण होता है वो क्या होता है, आपका उत्पाद होता है। जैसे यहाँ पर और उदाहरण दिया हुआ है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच अभिक्रिया से क्या बन रहा है, जल। तो यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में अभिक्रिया हो रही है, अतः ये क्या है, ये अभिकारक है। और इन दोनों के बीच अभिक्रिया से क्या बन रहा है, जल। जल क्या है आपका, जल आपका उत्पाद है। ठीक, बिल्कुल सरल बात है, आपको अच्छे से समझ में आई होगी। आगे बात करें रासायनिक समीकरण क्या होता है। अभी हमने क्या देखी, रासायनिक अभिक्रिया। अब बात करेंगे रासायनिक समीकरण क्या होता है, उसको लिखते कैसे हैं। तो रासायनिक अभिक्रिया को रासायनिक समीकरण के द्वारा क्या किया जाता है, निरूपित किया जाता है अथवा प्रदर्शित किया जाता है। यानी एक रासायनिक अभिक्रिया को दर्शाने का जो तरीका है, जो लिखने का तरीका है, उसे कहते हैं रासायनिक समीकरण। अभिकारकों के बीच योग यानी प्लस का चिन्ह लगाकर उन्हें सदैव बाईं ओर यानी लेफ्ट हैंड साइड के अंदर लिखा जाता है। ये विशेष बात याद रखनी है कि जो अभिकारक है उन्हें सदैव और सदैव आपके कौन से साइड में, लेफ्ट हैंड साइड के अंदर लिखा जाता है। फिर रासायनिक समीकरण के अभिकारकों और उत्पादों में पदार्थ के प्रतीकों का इस्तेमाल किया जाता है।
रासायनिक समीकरण के अंदर जो अभिकारक और जो उत्पाद हैं उनको व्यक्त करने के लिए उनके प्रतीक यानी जो सूत्र हैं उनका उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ प्रतीकों के साथ साथ उनकी भौतिक अवस्था को भी दर्शाया जाता है। सूत्र के साथ साथ उनकी भौतिक अवस्था को भी दर्शाया जाता है। जैसे यदि कोई पदार्थ ठोस है तो ठोस के लिए हम क्या दर्शाएंगे? एस। एस मतलब सॉलिड, सॉलिड का मतलब क्या होगा? ठोस। यदि कोई पदार्थ द्रव है तो किससे दर्शाएंगे? एल। एल मतलब लिक्विड। यदि कोई पदार्थ गैस है यानी जी, जी मतलब गैस। और यदि कोई जलीय विलयन है पदार्थ का तो उसके लिए क्या दर्शाएंगे? ए क्यू यानी एक्वस। एक्वस का मतलब क्या होता है? जलीय विलयन। तो यहां पर हमने क्या देखा कि रासायनिक अभिक्रिया को रासायनिक समीकरण के द्वारा क्या किया जाता है? निरूपित किया जाता है। अभिकारकों को सदैव और सदैव बाएं भाग में लिखते हैं और उत्पादों को दाएं भाग में। फिर अभिकारक और उत्पाद को उनके प्रतीकों अथवा सूत्र के माध्यम से दर्शाया जाता है और सूत्र के साथ साथ उनकी भौतिक अवस्था को भी लिखा जाता है। जैसे यहाँ पर उदाहरण दिया हुआ है आपका जल और ऑक्सीजन, सॉरी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिलने से क्या बन रहा है? जल बन रहा है। तो यहाँ पर देखोगे आप ध्यान से तो इसकी रासायनिक अभिक्रिया क्या होगी? रासायनिक अभिक्रिया कुछ इस तरह हम लिखेंगे, जैसे लिखेंगे hydrogen plus oxygen, hydrogen plus oxygen क्या बनेगा? बनेगा जल। ये क्या होगी? ये होगी आपकी रासायनिक अभिक्रिया। ये क्या है? ये है रासायनिक अभिक्रिया। अब इसका लिखना है रासायनिक समीकरण। कैसे लिखेंगे? हाइड्रोजन को क्या लिखते हैं? एच टू। कौन सी अवस्था में है? गैसीय, तो क्या लिखेंगे? जी। ऑक्सीजन को ओ टू, कौन सी अवस्था में है? गैसीय। क्या बन रहा है? जल। जल कौन सी अवस्था में है? द्रव की अवस्था में एल। इसको संतुलित करेंगे, यहाँ पर दो दो जोड़ देंगे, तो ये क्या हो गया? रासायनिक समीकरण। यानी रासायनिक अभिक्रिया को हमने प्रतीकों के माध्यम से उसकी अवस्था के साथ दर्शा दिया है। ये होगी आपके रासायनिक समीकरण। आगे बढ़ते हैं, रासायनिक समीकरण के कुछ और बातें जान लेते हैं कि शब्द समीकरण में अभिकारकों के, अभिकारकों के उत्पाद में परिवर्तन को उनके मध्य एक तीर का निशान लगाकर दर्शाया जाता है। किसका निशान लगाते हैं? तीर का निशान लगाकर दर्शाते हैं। जैसे ए प्लस बी ये अभिकारक है, इनके मिलने से क्या बन रहा है? ए बी उत्पाद बन रहा है। तो अभिकारकों का उत्पाद में जो परिवर्तन है उसको हम इस तीर के माध्यम से क्या करते हैं? दर्शाते हैं। इस प्रकार उत्पादों के बीच भी योग का चिन्ह लगाकर उन्हें दाईं ओर लिखा जाता है। यानी उत्पाद यदि दो से ज्यादा है तो ऐसी स्थिति में उनके बीच में भी हम क्या करेंगे? योग का चिन्ह लगाएंगे और उसे किस भाग में लिखेंगे? राइट हैंड साइड के अंदर लिखेंगे।
तीर का सिरा उत्पाद की ओर होता है और यह अभिक्रिया होने की दिशा को बताता है। यानी जो तीर का निशान है वो सदैव और सदैव किसकी तरफ होगा? उत्पाद की तरफ। और ये क्या बताएगा? ये अभिक्रिया होने की दिशा बताएगा कि अभिक्रिया कौन सी दिशा में हो रही है। ठीक है, तो ये रासायनिक समीकरण को लिखने का एक पूरा तरीका है। यहाँ पर उदाहरण के जरिए हम समझते हैं बहुत अच्छे से। देखो, मैग्नीशियम रिबन का वायु यानी ऑक्सीजन में दहन होकर क्या बनता है? मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। जब मैग्नीशियम रिबन को वायु की उपस्थिति में जलाया जाता है तो वहां पर क्या बनता है? Magnesium oxide. अब इसका शब्द समीकरण या रासायनिक अभिक्रिया क्या होगी? तो शब्द समीकरण क्या होगा? देखो, मैग्नीशियम है वो किसके साथ, मैग्नीशियम की अभिक्रिया किसके साथ हो रही है? ऑक्सीजन के साथ। तो मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन, ये दोनों क्या हो गए? ये दोनों हो गए अभिकारक। कौन सी साइड में लिखेंगे? लेफ्ट हैंड साइड में। ठीक है, फिर ये तीर का निशान ये किसको बता रहा है? अभिक्रिया की दिशा को। अब उत्पाद क्या बन रहा है? मैग्नीशियम ऑक्साइड। ये क्या है आपका? उत्पाद है। ठीक है, अब देखो इसके लिए हम क्या लिखेंगे? समीकरण लिखेंगे। देखो मैग्नीशियम को क्या लिखेंगे? एम जी, ऑक्सीजन को क्या लिखेंगे? ओ टू, और मैग्नीशियम ऑक्साइड को क्या लिखेंगे? एम जी ओ। ठीक, ये हमने क्या लिख दिए? इनके रासायनिक सूत्र लिख दिए। मैग्नीशियम का सूत्र या प्रतीक एम जी, ऑक्सीजन का प्रतीक ओ टू, मैग्नीशियम ऑक्साइड का प्रतीक एम जी ओ। अब हम लिखेंगे इनकी अवस्था। जैसे मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम की अवस्था क्या है? सॉलिड यानी ठोस अवस्था है। ऑक्सीजन कौन सी अवस्था में है? गैसीय अवस्था में। और इन दोनों के बीच अभिक्रिया से क्या बन रहा है? मैग्नीशियम ऑक्साइड। ये भी कौन सी अवस्था में है? ठोस अवस्था में। तो ये है आपका एक कंप्लीट chemical reaction, यानी एक संपूर्ण या एक पूर्ण रासायनिक समीकरण। ये क्या है आपका? एक पूर्ण रासायनिक समीकरण, एक पूर्ण रासायनिक समीकरण। उम्मीद करता हूं आपको रासायनिक समीकरण लिखना अच्छे से समझ में आया होगा। सिंपल सी बात है, अभिकारक सदैव और सदैव लेफ्ट साइड में लिखे जाएंगे, उत्पाद सदैव और सदैव राइट साइड में लिखे जाएंगे। अभिकारक और उत्पाद के बीच में यदि संख्या दो से ज्यादा है या दो है तो उनके बीच हम क्या लगाएंगे? प्लस का साइन लगाएंगे। क्या लगाएंगे? प्लस का साइन लगा देंगे। और अभिकारक से उत्पाद में परिवर्तन को हम एक तीर के माध्यम से दर्शाएंगे। फिर अभिकारक और उत्पाद के प्रतीक लिखेंगे और प्रतीक के साथ उनकी जो अवस्था है उसको भी लिखेंगे। इस तरह एक रासायनिक अभिक्रिया को हम रासायनिक समीकरण के अंदर लिखते हैं। आगे बात करते हैं रासायनिक परिवर्तन को प्रदर्शित करना। यहाँ पर हमने एक और चित्र के जरिए आपको समझाने की कोशिश की है। देखो, यहां पर शब्द समीकरण दिया हुआ है, जिंक प्लस सल्फ्यूरिक अम्ल, ये दोनों क्या है? अभिकारक है। इस वजह से कौन से भाग में लिखे गए हैं? लेफ्ट हैंड साइड के अंदर लिखे गए हैं। बीच में हमने तीर का निशान दर्शा दिया। इनके बीच अभिक्रिया से क्या बन रहा है? जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन, ये उत्पाद है। इस वजह से हमने कौन से भाग में लिख दिए? राइट हैंड साइड में। ये क्या है आपका? ये आपका शब्द समीकरण है, या हम कह सकते हैं रासायनिक अभिक्रिया है। रासायनिक अभिक्रिया के लिए क्या है? शब्द समीकरण है। अब हम क्या लिखेंगे इसके लिए? रासायनिक समीकरण। तो जिंक का प्रतीक क्या होगा? जेड एन होगा। सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रतीक क्या होगा? H two S O four होगा। ये दोनों क्या है? अभिकारक है। फिर हमने यहाँ पर तीर का निशान दर्शा दिया जो अभिक्रिया की दिशा बता रहा है। इससे उत्पाद क्या बन रहा है? जेड एन एस ओ फोर बन रहा है और क्या बन रहा है? एच टू बन रहा है। ठीक है, ये एक रासायनिक समीकरण है, लेकिन ये अभी भी पूर्ण नहीं है। कारण क्या है? इसके साथ इसकी अवस्था नहीं लिखी हुई है, तो आप चाहें तो इसके साथ इसकी अवस्था लिख सकते हैं। देखो जिंक कौन सी अवस्था में है? ठोस अवस्था में। एच टू एस ओ फोर कौन सी अवस्था में होगा? जलीय विलयन की अवस्था में। क्या बनेगा? जेड एन एस ओ फोर क्या होगा? जलीय विलयन होगा और आपकी एच टू क्या होगी? गैस होगी। तो ये आपका एक उचित क्या है? उचित रासायनिक समीकरण है जो बिल्कुल एग्जैक्ट है। ठीक, आगे बात करते हैं रासायनिक समीकरण को संतुलित करना। रासायनिक समीकरण को संतुलित करना यानी हमने रासायनिक समीकरण तो लिख दिया, लेकिन हो सकता है कभी कभार वो क्या नहीं होगा, संतुलित नहीं होगा, यानी बैलेंस नहीं होगा, है ना। या हम कह सकते हैं कि एक रासायनिक समीकरण के दो प्रकार होते हैं। एक रासायनिक समीकरण के दो प्रकार होते हैं, कौन कौन से? एक संतुलित रासायनिक समीकरण, संतुलित रासायनिक समीकरण, और दूसरा लिख सकते हैं असंतुलित, या जिसे हम कहते हैं कंकाली समीकरण। क्या कहते हैं? कंकाली समीकरण। यानी रासायनिक समीकरण के दो प्रकार हो सकते हैं, एक संतुलित रासायनिक समीकरण और दूसरा कंकाली समीकरण। नाम से पता चल रहा है संतुलित रासायनिक समीकरण, यानी इसमें अभिकारकों के परमाणुओं की संख्या उत्पाद के परमाणुओं की संख्या के क्या होगी? बराबर होगी। संतुलित रासायनिक समीकरण में अभिकारक के परमाणुओं की संख्या उत्पाद के परमाणुओं की संख्या के ठीक बराबर होगी। वही कंकाली समीकरण में अभिकारकों और उत्पाद के परमाणुओं की संख्या कैसी होगी? असमान होगी। तो ये आपको याद रखना है कि यदि किसी समीकरण के अंदर अभिकारक और उत्पाद के परमाणुओं की संख्या बिल्कुल समान है तो वो कौन सा समीकरण होगा? संतुलित समीकरण होगा। और यदि किसी भी रासायनिक समीकरण में अभिकारक और उत्पाद के परमाणुओं की संख्या कैसी है? असमान है, मिसमैच है, तो वहां पर कौन सा समीकरण होगा? कंकाली समीकरण होगा। तो हम किसी भी कंकाली समीकरण को यहाँ पर संतुलित करना सीखेंगे। आपके सामने एक उदाहरण दिया हुआ है जहां पर फेरस की अभिक्रिया किसके साथ हो रही है? जल के साथ।
तो क्या बन रहा है, फेरस ऑक्साइड बन रहा है और आपकी हाइड्रोजन गैस बाहर निकल रही है। अब देखो संतुलित करने के लिए हम क्या करेंगे, बिल्कुल सरल तरीका है। तो किसी भी रासायनिक समीकरण को संतुलित करने के लिए सबसे पहले प्रत्येक सूत्र के चारों ओर एक बॉक्स बना लेंगे। क्या करेंगे, प्रत्येक सूत्र के चारों ओर एक बॉक्स बना लेंगे और समीकरण को संतुलित करते समय बॉक्स के अंदर आपको कुछ भी परिवर्तन नहीं करना है। सबसे पहला काम क्या करना है, इस समीकरण के अंदर जितने भी सूत्र दिए गए हैं या प्रतीक दिए गए हैं उनके चारों तरफ आपको क्या करना है, एक बॉक्स बनाना है। जैसे यहाँ पर देखो हमने फेरस, फेरस को बॉक्स में ले लिया, जल को बॉक्स में ले लिया, फेरस ऑक्साइड को बॉक्स में ले लिया और हाइड्रोजन गैस को बॉक्स में ले लिया। अब दूसरा काम हमें क्या करना है, हमें असंतुलित समीकरण में उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणुओं की जो संख्या है उसकी सूची बना लेनी है। अब देखो यानी इस अभिक्रिया में कौन-कौन से पदार्थ है या कौन-कौन से तत्व हैं, उनके परमाणुओं की संख्या कितनी है वो उसकी आपको एक सारणी बनानी है। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा है तत्व, फिर अभिकारक और उत्पाद। तत्व कौन-कौन से हैं, फेरस है, ऑक्सीजन है और आपका हाइड्रोजन है। फेरस है, ऑक्सीजन है और हाइड्रोजन है। अभिकारक में फेरस के परमाणु कितने हैं, एक है। ऑक्सीजन का कितना परमाणु है, ऑक्सीजन का भी एक है और हाइड्रोजन के कितने हैं, दो है। उत्पाद में देखो फेरस के कितने परमाणु हैं, तीन है, ऑक्सीजन के कितने हैं, चार है और हाइड्रोजन के कितने हैं, दो है। तो सबसे पहले हम इसको संतुलित करेंगे, यहाँ पर फेरस को संतुलित करेंगे। तो देखो अभिकारक में फेरस एक है, उत्पाद में कितने हैं, तीन है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम तीन से गुणा कर देंगे। क्या करेंगे, यहाँ पर हम तीन से गुणा कर देंगे। तो एक गुणा तीन, तो यहाँ पर कितने हो गए, तीन हो गए। देखो फेरस दोनों जगह बराबर हो गए, तीन इधर भी है और तीन इधर भी है। फिर बात करें आपके ऑक्सीजन की, इसकी बात करें ऑक्सीजन की, देखो उत्पाद में ऑक्सीजन कितने हैं, चार है, अभिकारक में कितना है, एक है। तो हम क्या करेंगे, चार से गुणा कर देंगे, तो यहाँ पर भी कितने हो गए, चार। फिर अब देखो, अब यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हो गए, हाइड्रोजन देखो अब फेरस देखो तीन है, इधर भी तीन है, ऑक्सीजन इधर चार है, इधर भी चार है। लेकिन, लेकिन आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर जब हमने ऑक्सीजन को चार से गुणा कर दिया तो अब यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हो गए, अब यहाँ पर हाइड्रोजन हो गए आठ। कितने हो गए हाइड्रोजन, देखो चार दूनी हो गए आठ। अब इधर कितने हैं, इधर हाइड्रोजन आपके हैं दो, अभी कितने हैं, दो है हाइड्रोजन। तो अगर दो को हमें चार कर, आठ करना है तो किससे गुणा करेंगे, हम चार से गुणा कर देंगे, तो कितना हो जाएगा आठ। अब देखो तीनों बराबर है, इधर भी तीन है, इधर भी तीन है, ऑक्सीजन चार है, चार है, हाइड्रोजन की परमाणु संख्या इधर भी आठ है और इधर भी आठ है। अब ये क्या है, संतुलित है। तब हमें इसके अनुसार क्या करना है, आपके जो बॉक्स है उस बॉक्स को खोल देना है और उसके आगे इतनी संख्या लिख देनी है। जैसे फेरस के आगे कितना लिखना है, तीन लिखना है, ये फेरस के आगे हमने कितना लिख दिया, तीन लिख दिया। फिर ऑक्सीजन के आगे कितना लिखना था, चार, ये हमने ऑक्सीजन आगे आगे कितना लिख दिया, चार लिख दिया। ठीक है, फिर हाइड्रोजन कितना है, आठ ही है, तो इधर हमें कुछ छेड़छाड़ नहीं करनी है। अब देखो उत्पाद वाले भाग में फेरस कितना है, तीन है, फेरस तीन है, ऑक्सीजन चार है, ऑक्सीजन चार है, हाइड्रोजन कितना था, हाइड्रोजन देखो यहाँ पर दो है, कितना है हाइड्रोजन यहाँ पर दो है, तो हमें किससे गुणा करना था, चार से, तो हमने यहाँ पर हाइड्रोजन आगे कितना लिख दिया, चार लिख दिया। तो अब ये जो समीकरण है ये कैसा है, एक आपका संतुलित रासायनिक समीकरण है। उम्मीद करता हूं आपको ये बात अच्छे से समझ में आई होगी कि बिल्कुल सिंपल सा स्टेप है। पहले आपको बॉक्स के अंदर लिख देना है, फिर इस अभिक्रिया में जितने भी तत्व मौजूद है उनकी परमाणु की संख्या लिखनी है कि अभिकारक में उतने कितने परमाणु हैं और उत्पाद में उनके परमाणु कितने हैं। फिर क्या करना है आपको, उचित संख्या का गुणा करके उनकी संख्याओं को क्या करना है, बराबर करना है। इस तरह आपकी जो अभिक्रिया है वो संतुलित हो जाएगी। ठीक, आगे बात करें कि एक संतुलित रासायनिक समीकरण का महत्व क्या है, यानी हमें किसी भी अभिक्रिया को संतुलित करना जरूरी क्यों है, है ना, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया या समीकरण को संतुलित करना क्यों जरूरी है। तो देखें, जो द्रव्यमान संरक्षण का नियम है वो ये कहता है कि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया हो उसमें सदैव और सदैव द्रव्यमान क्या रहता है, संरक्षित रहता है। द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या कहता है कि किसी भी रासायनिक परिवर्तन के दौरान द्रव्यमान सदैव क्या रहता है, संरक्षित रहता है, नियत रहता है, यानी फिक्स रहता है। तो ये नियम क्या कहता है, देखो कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का न तो निर्माण होता है और न ही विनाश होता है। यानी दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि किसी भी रासायनिक अभिक्रियाओं के उत्पाद तत्वों का कुल द्रव्यमान अभिकारक तत्वों के कुल द्रव्यमान के सदैव और सदैव क्या होता है, बराबर होता है। यानी अभिक्रिया के पहले का द्रव्यमान और अभिक्रिया के बाद का द्रव्यमान सदैव और सदैव समान होना चाहिए, ये कहता है द्रव्यमान संरक्षण का नियम। यानी दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया के पहले और उसके पश्चात प्रत्येक तत्वों के परमाणुओं की संख्या कैसी होनी चाहिए, समान होनी चाहिए। इसी वजह से हमें कंकाली समीकरण को संतुलित करना आवश्यक है, क्योंकि कंकाली समीकरण के अंदर क्या होता है, कंकाली समीकरण के अंदर अभिकारक और उत्पादों की संख्या कैसी होती है, असमान। कंकाली समीकरण में अभिकारकों एवं उत्पादों की संख्या, उत्पादों की संख्या कैसी होती है, असमान, यानी अलग-अलग होती है, है ना, कैसी होती है, अलग-अलग। और जब संख्या अलग-अलग है परमाणुओं की तो निश्चित रूप से उनका द्रव्यमान भी क्या होगा, अलग-अलग होगा। इस वजह से हमें एक कंकाली समीकरण को क्या करने की, संतुलित करने की आवश्यकता पड़ती है, ताकि वो द्रव्यमान संरक्षण के नियम का पालन करे। तो आपको समझ में आ गया कि संतुलित रासायनिक समीकरण का महत्व क्या है या एक समीकरण को संतुलित करना क्यों जरूरी है। आपको लिखना है कि द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार किसी भी प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया अथवा रासायनिक परिवर्तन में द्रव्यमान सदैव क्या रहता है? नियत रहता है। यानी अभिक्रिया से पहले जितना द्रव्यमान होगा, अभिक्रिया के बाद भी द्रव्यमान उतना का उतना होने चाहिए। इस वजह से एक कंकाली समीकरण जिसमें अभिकारकों और उत्पादों की संख्या अलग अलग होती है, अतः उसे हम क्या करते हैं? संतुलित करते हैं ताकि वो द्रव्यमान संरक्षण के नियम का पालन करे। आगे बात करते हैं रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार। तो रासायनिक अभिक्रियाओं के मुख्य जो प्रकार है वो कितने हैं? पांच प्रकार हैं। पहला है संयोजन अभिक्रिया। संयोजन का मतलब क्या होता है? जुड़ना, या इसे हम कहते हैं योगात्मक अभिक्रिया। क्या कहते हैं? योगात्मक अभिक्रिया भी कहते हैं। दूसरी अभिक्रिया है वियोजन अथवा अपघटन अभिक्रिया। वियोजन का मतलब क्या होता है? टूटना, है ना, वियोजन का टूटना मतलब बिखरना। तीसरा है विस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन का मतलब है एक जगह से दूसरी जगह पर विस्थापित होना। द्विविस्थापन यानी इसमें दो बार विस्थापन होता है या दो परमाणुओं अथवा तत्वों का विस्थापन होता है। फिर पांचवा उपचयन और अपचयन। उपचयन में क्या होगा? ऑक्सीजन का योग होगा और अपचयन में क्या होगा? ऑक्सीजन की कमी होगी। तो ये रासायनिक अभिक्रियाओं के मुख्य पांच प्रकार है। अब हम बारी बारी से एक एक अभिक्रिया को समझेंगे। देखें, सबसे पहले बात कर रहे हैं वो है आपकी संयोजन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? संयोजन अभिक्रिया। तो देखें, संयोजन से नाम से पता चल रहा है, संयोजन का मतलब क्या होता है? जुड़ना। क्या होता है? संयोजन का मतलब होता है जुड़ना। और संयोजन अभिक्रिया का ही दूसरा नाम है वो है आपका योगात्मक अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? योगात्मक अभिक्रिया। ये भी परीक्षा में एक बार पूछा गया था कि योगात्मक अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, तो कई सारे बच्चे कंफ्यूज हो गए कि ये तो हमने पढ़ा ही नहीं है। तो संयोजन का मतलब ही क्या होता है? योग होना, और इस वजह से इसका दूसरा नाम है योगात्मक अभिक्रिया। तो देखो यहाँ पर नाम से पता चल रहा है संयोजन यानी जुड़ना, यानी इस अभिक्रिया के अंदर दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर क्या बनाते हैं? एकल उत्पाद बनाते हैं। अभिकारक क्या होंगे? दो अथवा उससे अधिक होंगे, लेकिन उत्पाद कितना होगा? उत्पाद केवल और केवल एक होगा। सिंपल सी बात है, यहाँ पर जैसा चित्र में दिख रहा है, यहाँ पर अभिकारक कितने हैं? दो हैं, ए और बी। ये क्या है दोनों? ये दोनों अभिकारक हैं और इनके मिलने से या इनके बीच अभिक्रिया से एक उत्पाद बन रहा है। ये कौन सी अभिक्रिया है? ये अभिक्रिया है आपकी संयोजन अभिक्रिया। जैसे उदाहरण की बात करें, कोयले का दहन, तो जब कार्बन को ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाता है तो क्या बनती है? कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पर देखो अभिकारक कितने हैं? दो हैं और उत्पाद आपका एक है। फिर है जल का निर्माण। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस के बीच अभिक्रिया से क्या बनता है? जल बनता है। तो यहाँ पर भी अभिकारक देखो दो हैं लेकिन उत्पाद आपका एक है।
फिर जब बुझे हुए चूने को जल के अंदर से प्रवाहित किया जाता है या बुझे हुए चूने का की जल के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है, इसकी बिना बुझे हुए चूने की जल के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है तो क्या बनता है? बुझा हुआ चूना बनता है। तो यहाँ पर भी देखो अभिकारक दो है और उत्पाद कितना है? एक है। ठीक है, ये सूत्र भी आपको याद रखना है। बिना बुझे हुए चूने का सूत्र क्या है? कैल्शियम ऑक्साइड है। और बुझे हुए चूने का सूत्र क्या है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। तो बिल्कुल सरल सी बात थी कि संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक आपके अभिकारक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं, यानी अकेला उत्पाद बनाते हैं। आगे बढ़े, दूसरा प्रकार है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा का क्या होता है? उत्सर्जन, यानी ऊष्मा क्या होती है? बाहर निकलती है। ऊष्मा क्या होती है? ऊष्मा बाहर निकलती है। उत्सर्जन का मतलब क्या होता है? बाहर निकलना। तो जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी बाहर निकलती है, ऐसी अभिक्रिया को कहते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। जैसे प्राकृतिक गैस का दहन, प्राकृतिक गैस यानी मेथेन सी एच फोर। तो जब मेथेन का ऑक्सीजन की उपस्थिति में दहन होता है तो वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड, आपका जल और क्या होती है? ऊष्मा आपकी उत्सर्जित होती है, ऊष्मा आपकी बाहर निकलती है। तो इस अभिक्रिया में ऊष्मा बाहर निकल रही है तो ये कौन सी अभिक्रिया होगी? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। इसी तरह श्वसन, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, श्वसन भी एक आपकी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। कौन सी अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। क्योंकि जब ग्लूकोज का विखंडन होता है, ये सूत्र किसका है? ग्लूकोज का, C six H twelve O six, ये किसका सूत्र है? ग्लूकोज का। तो जब ग्लूकोज का आपकी ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या होता है? विखंडन होता है, तो वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड, जल और क्या उत्पन्न होती है? ऊष्मा उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर ऊष्मा बाहर निकल रही है, तो ये भी कौन सी अभिक्रिया है आपकी? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो देखो ऊष्मा के आधार पर अभिक्रिया दो प्रकार की होती है, एक ऊष्माक्षेपी और एक ऊष्मा शोषी। ऊष्मा शोषी में क्या होगी? ऊष्मा है वो आपकी अवशोषित होगी। ऊष्मा क्या होगी? ऊष्मा आपकी अवशोषित होगी, अंदर की तरफ ग्रहण की जाएगी। और ऊष्माक्षेपी में अभिक्रिया क्या होगी? उत्सर्जित होगी, यानी ऊष्मा बाहर की तरफ निकलेगी, है ना, जैसा कि यहाँ पर चित्र में दिख रहा है। जैसे जो बर्फ है, बर्फ इसमें बदल रहा है, बर्फ बदल रहा है पानी में, तो यहाँ पर बर्फ क्या कर रहा है? बर्फ ऊष्मा को ग्रहण कर रहा है, इसमें ऊष्मा जुड़ रही है। तो यहाँ पर कौन सी अभिक्रिया है आपकी? ऊष्मा शोषी। दूसरा है यहाँ पर दहन, किसी पदार्थ का जलना। तो इसमें जैसे मैंने कहा कोयले का दहन।
कोयले का दहन होगा तो क्या बनेगी? राख बनेगी। तो जो कोयले का दहन है, कोयले के दहन से क्या होगा? आपको ताप मिलेगा और ऐसी स्थिति में ऊष्मा क्या होगी? ऊष्मा बाहर निकलेगी, है ना। कोयले के दहन से जो आपको ताप मिलेगी, ऊष्मा मिलेगी, उसमें ऊर्जा क्या होगी? बाहर निकलेगी। तो यहाँ पर कौन सी अभिक्रिया होगी? ऊष्मा सेपी। तो बस आपको इतना याद रखना है कि ऊष्मा सेपी, सेपी मतलब क्षेपण होना, क्षेपण मतलब बाहर निकलना। तो जिस अभिक्रिया में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा बाहर निकलती है वो ऊष्मा सेपी, और जिस रासायनिक अभिक्रिया में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा क्या होती है, अंदर की तरफ अवशोषित होती है, अंदर की तरफ ग्रहण की जाती है, वहां पर होती है ऊष्माशोषी अभिक्रिया। आगे बात करें, दूसरा प्रकार है आपका वियोजन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? वियोजन। देखो वियोजन अभिक्रिया का ही दूसरा नाम क्या है? अपघटन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? अपघटन अभिक्रिया। और वियोजन का मतलब क्या होता है? टूटना। वियोजन का मतलब क्या होता है? टूटना। मतलब इसमें एकल अभिकारक, अभिकारक कितना होगा? अकेला होगा, और वो टूटकर दो या उससे अधिक क्या बनाएगा? उत्पाद बनाएगा। वियोजन अभिक्रिया में अभिकारक एकल होगा और वो जब टूटेगा तो वो दो या दो से अधिक क्या बनाएगा? दो या दो से अधिक उत्पाद बनाएगा। ठीक, जैसे यहां पर अभिकारक है आपका ए, ये क्या है आपका अभिकारक, ये क्या है आपका अभिकारक। ये टूट के क्या बन रहा है? बी और सी। बी और सी क्या है? उत्पाद है। तो अभिकारक तो आपका कैसा था? एकल था, एकल अभिकारक था, लेकिन उत्पाद क्या है? दो बन रहे हैं। तो ये कौन सी अभिक्रिया है? वियोजन अभिक्रिया है। जैसे मैं सिंपल भाषा में बात करूं, जैसे ये आपका जल है, तो जल का जो वियोजन होगा, तो जल का वियोजन किसमें होगा? आपके हाइड्रोजन गैस और कौन सी गैस में? ऑक्सीजन गैस में। तो यहां पर जल देखो अकेला अभिकारक है, ये क्या है? अभिकारक। और उत्पाद क्या है आपके? उत्पाद आपके दो या है, कितने हैं? दो है। तो वियोजन में क्या होगा? ये ठीक संयोजन की उल्टी है, इसमें एकल अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक क्या बनाता है? उत्पाद बनाता है। तो प्रश्न कई बार पूछा गया है कि संयोजन अभिक्रिया वियोजन की विपरीत क्यों है, या ऐसे भी पूछा गया है कि वियोजन है वो संयोजन की विपरीत क्यों है। तो आपको याद रखना है कि संयोजन में दो या दो से अधिक अधिक अभिकारक मिलके अकेला उत्पाद बनाते हैं, वही वियोजन में अकेला अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद बनाता है। अब जो वियोजन है वो वियोजन तीन प्रकार से हो सकता है। कितने प्रकार से? तीन प्रकार से। एक ऊष्मीय वियोजन, एक प्रकाश वियोजन और तीसरा है आपका विद्युत वियोजन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ऊष्मीय वियोजन, यानी किसी पदार्थ को तोड़ने के लिए हम तीन प्रकार के तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। या तो उसको ऊष्मा दे सकते हैं, है ना, या उसको प्रकाश यानी सूर्य के प्रकाश की मदद ले सकते हैं, या फिर हम क्या कर सकते हैं, विद्युत धारा का उपयोग कर सकते हैं।
तो ऊष्मीय वियोजन का मतलब क्या है कि यदि हम वियोजन करने के लिए किसका उपयोग कर रहे हैं, ऊष्मा का, तो ऊष्मा के द्वारा किया गया वियोजन क्या कहलाता है, ऊष्मीय वियोजन। ऊष्मा ऊर्जा की मदद से किया गया जो वियोजन है वो कहलाता है ऊष्मीय वियोजन। यानी किसी पदार्थ को तोड़ने के लिए यदि हम ऊष्मा का उपयोग कर रहे हैं तो वो वाला वियोजन कहलाता है ऊष्मीय वियोजन। जैसे उदाहरण के लिए फेरस सल्फेट, फेरस सल्फेट का रंग कैसा होता है, हरा रंग। जब इसका वियोजन होता है ऊष्मा की मदद से, जब यानी इसको हम गर्म करते हैं तो क्या बनेगा, आपका फेरिक ऑक्साइड बनेगा जो कि भूरे लाल रंग का होगा। फिर SO2 बनेगी, सल्फर डाइऑक्साइड, और क्या बनेगी आपको SO3 gas बनेगी। तो यहाँ पर फेरस सल्फेट का जो वियोजन है वो ऊष्मा की मदद से हो रहा है, अतः यहाँ पर कौन सा उदाहरण है, ये ऊष्मीय वियोजन का उदाहरण है। फिर है चूना पत्थर, जिसे हम कैल्शियम कार्बोनेट भी कहते हैं। जब हम चूना पत्थर को गर्म करेंगे तो क्या बनेगा, बिना बुझा हुआ चूना बनेगा, यानी कैल्शियम ऑक्साइड, और क्या बनेगी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी। तो यहाँ पर चूना पत्थर को वियोजित करने के लिए, तोड़ने के लिए हम किसका उपयोग कर रहे हैं, ऊष्मा का। अतः किसका उदाहरण है ये, ऊष्मीय वियोजन का। इसी तरह ZnCO3 zinc carbonate को गर्म करने पर ये जिंक ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में वियोजित होता है। तो यहाँ पर भी इसको वियोजित करने के लिए हम ऊष्मा का उपयोग कर रहे हैं, अतः ये वियोजन अभिक्रिया का उदाहरण है। फिर एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इसको गर्म करने पर एल्यूमिनियम अलग प्राप्त होता है और आपकी ऑक्सीजन गैस अलग प्राप्त होती है। तो यहाँ पर भी हम वियोजन के लिए ऊष्मा का उपयोग कर रहे हैं, अतः ये भी आपके ऊष्मीय वियोजन का उपयोग है। तो सिंपल सी बात है, जब किसी पदार्थ को वियोजित करने के लिए यानी तोड़ने के लिए हम ऊष्मा का उपयोग करते हैं तो वहां पर अभिक्रिया ऊष्मीय वियोजन अभिक्रिया होती है। दूसरा है विद्युत वियोजन, यानी जब हम किसी पदार्थ को वियोजित करने के लिए, तोड़ने के लिए विद्युत धारा का उपयोग करते हैं तो इस प्रकार का वियोजन विद्युतीय वियोजन कहलाता है। तो विद्युत धारा प्रवाहित कर होने वाला जो वियोजन है वो क्या कहलाता है, विद्युत वियोजन कहलाता है। यहां पर देखो उदाहरण के लिए जल के अंदर जब विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो हमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस क्या होती है, अलग-अलग प्राप्त होती है। जैसा कि यहाँ पर चित्र में दिया हुआ है, यहाँ पर एक सिक्स वोल्ट की बैटरी जोड़ी गई है, यहाँ पर एक स्विच है, यहाँ पर एनोड है, यहाँ पर आपका कैथोड है, यहाँ पर रबर स्टॉम्पर है। फिर यहाँ पर इस बीकर में क्या भरा हुआ है, पानी भरा हुआ है और इस पानी के अंदर ग्रेफाइट की रॉड को डुबाया गया है। फिर यहाँ पर ये दो परख नली है, तो आप देखेंगे कि एनोड पर, इस वाली परख नली पर ऑक्सीजन गैस प्राप्त हो रही है और इस वाली परख नली पर यानी कैथोड पर हमें क्या प्राप्त हो रही है, हाइड्रोजन गैस प्राप्त हो रही है। तो सिंपल सी बात है कि जब हम किसी पदार्थ को वियोजित करने के लिए, तोड़ने के लिए विद्युत धारा का उपयोग करते हैं तो इस प्रकार का वियोजन कहलाता है विद्युतीय वियोजन। ठीक, आगे बात करें, तीसरा है प्रकाशीय वियोजन।
तो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होने वाला जो वियोजन होता है वो होता है प्रकाशीय वियोजन। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होने वाला वियोजन अथवा अपघटन है वो क्या कहलाता है? आपका प्रकाशीय वियोजन कहलाता है। जैसे सिल्वर क्लोराइड को जब सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में रखा जाता है तो यह सिल्वर और क्लोरीन गैस के अंदर क्या होता है? वियोजित होता है। दूसरा, जब सिल्वर ब्रोमाइड को सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में रखा जाता है तो यह सिल्वर और ब्रोमीन के अंदर क्या होता है? वियोजित होता है। और इन अभिक्रियाओं का उपयोग श्याम श्वेत फोटोग्राफी यानी ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी जो पुराने समय के अंदर होती थी उसके अंदर इसी अभिक्रिया का उपयोग किया जाता था। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि श्याम श्वेत फोटोग्राफी में कौन सी अभिक्रिया का उपयोग किया जाता है। तो श्याम श्वेत फोटोग्राफी में प्रकाशीय वियोजन अभिक्रिया का उपयोग किया जाता है, जिसमें सिल्वर क्लोराइड अथवा सिल्वर ब्रोमाइड को सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्या किया जाता है? वियोजित किया जाता है। तो वहां से हमें सिल्वर अलग प्राप्त होता है और क्लोरीन अथवा ब्रोमीन हमें अलग प्राप्त होता है। और इसी अभिक्रिया का उपयोग ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी के अंदर प्राचीन समय के अंदर किया जाता था। फिर है ऊष्माशोषी अभिक्रिया। वैसे हम देख चुके हैं कि जिन अभिक्रियाओं में अभिकारकों को तोड़ने के लिए ऊष्मा, प्रकाश या फिर विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है, वो कौन सी अभिक्रिया होती है? वो आपकी ऊष्माशोषी अभिक्रिया होती है। जिन अभिक्रियाओं में अभिकारकों को तोड़ने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? ऊष्मा, प्रकाश अथवा विद्युत धारा का उपयोग किया जाता है, तो वो अभिक्रिया कहलाती है ऊष्माशोषी, क्योंकि इसमें क्या होती है? इसमें ऊष्मा का अवशोषण होता है। क्या होता है? ऊष्मा अथवा ऊर्जा का क्या होता है? अवशोषण होता है। तो हम सिंपल सी बात कहें कि जितनी भी वियोजन अभिक्रिया होती है, जितनी भी वियोजन अभिक्रिया होती है वो सब की सब कौन सी अभिक्रिया होती है? वो सब की सब ऊष्माशोषी अभिक्रिया भी होती है। ये आपको हमेशा याद रखना है कि जितनी भी वियोजन अभिक्रिया है, चाहे वो ऊष्मीय वियोजन है, चाहे वो प्रकाशीय वियोजन है, चाहे वो विद्युतीय वियोजन है, वो सारी की सारी अभिक्रिया कौन सी अभिक्रिया होती है? ऊष्माशोषी अभिक्रिया होती है, क्योंकि इसमें अभिकारकों को तोड़ने के लिए हम या तो ऊष्मा का या प्रकाश का अथवा विद्युत ऊर्जा का उपयोग करते हैं। आगे बात करें, अगला प्रकार है विस्थापन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? विस्थापन। तो इस अभिक्रिया में होता क्या है कि जो अधिक क्रियाशील तत्व होता है, जो ज्यादा एक्टिव तत्व होता है, एलिमेंट होता है, वो कम क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक से क्या कर देता है? विस्थापित कर देता है। सिंपल सी बात है, जैसे पुरानी फिल्मों में आपने देखा होगा कि जो राजा महाराजा होते थे, जिनके पास बहुत ज्यादा पावर होती थी, वो बेचारे गरीब लोग जो कि कम पावरफुल होते थे उनको क्या करते थे? अपनी मर्जी के अनुसार हटा देते थे। तो वही बात यहाँ पर है, विस्थापन अभिक्रिया में जो ज्यादा पावरफुल तत्व होगा, जो ज्यादा एक्टिव तत्व होगा, वो कम क्रियाशील तत्व जो कम एक्टिव है उसको क्या करेगा? उसके यौगिक से हटा देगा, विस्थापित कर देगा, चल हट, है ना। तो यहाँ पर देखो अभिक्रिया, फेरस की अभिक्रिया किसके साथ हो रही है? कॉपर सल्फेट के विलयन के साथ। तो क्या बन रहा है? फेरस सल्फेट और कॉपर।
तो यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो जो फेरस है वो कॉपर की तुलना में क्या है, ज्यादा पावरफुल है, ज्यादा क्रियाशील है। तो ये फेरस क्या करेगा, ये फेरस कॉपर को उसके यौगिक से विस्थापित कर देगा। जैसा यहाँ पर किया है, फेरस है, फेरस ने कॉपर सल्फेट के विलयन से कॉपर को क्या कर दिया, विस्थापित कर दिया और क्या बना दिया, फेरस सल्फेट बना दिया। तो सिंपल सी बात है, विस्थापन में जो ज्यादा क्रियाशील तत्व है वो कम क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक से क्या करेगा, विस्थापित कर देगा। ठीक है, यहां पर देखो एक चित्र दिया हुआ है जिसमें लोहे की कील है और कॉपर सल्फेट का विलयन है। तो कॉपर सल्फेट का जो साधारण विलयन होता है उसका रंग कैसा होता है, नीला। कैसा रंग होता है, नीला। तो लोहे की कील पर भूरे रंग की कॉपर की परत यहाँ पर जम गई है। तो कॉपर सल्फेट के नीले विलयन का हरा रंग, रंग हरा FeSO4 के निर्माण के कारण हो गया है। यानी जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाया जाता है तो क्या बनता है यहाँ पर, यहाँ पर बनेगा फेरस सल्फेट। और फेरस सल्फेट का रंग कैसा होगा, हरा होगा। कैसा होगा, हरा होगा। और ये हरा रंग क्यों हुआ है, तो ये हरा रंग हुआ है फेरस सल्फेट के बनने की वजह से। दूसरा उदाहरण है, यहाँ पर जिंक की अभिक्रिया हो रही है कॉपर सल्फेट से। जिंक की अभिक्रिया किससे हो रही है, कॉपर सल्फेट से। अब जिंक तो कॉपर की तुलना में ज्यादा पावरफुल है, ज्यादा शक्तिशाली है, तो ये क्या करेगा, कॉपर सल्फेट के यौगिक से कॉपर को क्या करेगा, विस्थापित करेगा। क्या बनाएगा, जिंक सल्फेट बनाएगा और कॉपर को विस्थापित कर देगा। तो यहाँ पर देखो जिंक के साथ ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, योग हो रहा है। तो ये कौन सी अभिक्रिया है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया भी है, यानी उपचयन अभिक्रिया भी है। ऑक्सी, ऑक्सीकरण कह लो या उपचयन अभिक्रिया कह लो, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन का योग हो रहा है। और कॉपर सल्फेट से ऑक्सीजन की क्या हो रही है, कमी हो रही है, अतः ये कौन सी अभिक्रिया है, अतः ये आपकी अपचयन अभिक्रिया भी है। तो हमने यहाँ पर क्या देखा कि जब ऑक्सीजन का योग होता है, ऑक्सीजन का योग होता है तो वहां पर कौन सी अभिक्रिया होती है, उपचयन। और जब ऑक्सीजन में कमी होती है तो वहां पर कौन सी अभिक्रिया होती है, अपचयन अभिक्रिया होती है। आगे बात करें द्विविस्थापन अभिक्रिया। देखो द्विविस्थापन यानी यहां पर कितनी बार विस्थापन होगा, दो बार विस्थापन होगा। तो इस अभिक्रिया में उत्पादों का निर्माण दो यौगिकों के बीच, दो यौगिकों के बीच आयनों के आदान प्रदान से होता है। द्विविस्थापन अभिक्रिया में जो उत्पाद का निर्माण है वो कितने यौगिक, दो यौगिकों के बीच किसके, आयनों के आदान प्रदान की वजह से होता है। जैसे यहां पर उदाहरण दिया हुआ है सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड, इनके बीच में अभिक्रिया हो रही है तो क्या बन रहा है, बेरियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड। क्या बन रहा है, बेरियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड। देखो यहां पर Na2, तो ये क्या है? धनात्मक है और ये ऋणात्मक है। इसी तरह बेरियम प्लस है और ये क्लोरीन क्या है? ऋणात्मक है। तो देखो सोडियम और क्लोरीन के बीच में क्या हो गया? सोडियम और क्लोरीन के बीच में आयनों का आदान प्रदान हो गया और आपके सल्फेट और बेरियम के बीच में आयनों का आदान प्रदान हो गया। तो यानी दो यौगिकों के बीच क्या हो रहा है? आयनों का आदान प्रदान हो रहा है। तो इस अभिक्रिया को कहते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। अब जो यहाँ पर ये बेरियम सल्फेट बन रहा है ये सफेद अविलेय अवक्षेप होता है। कैसा होता है? सफेद अविलेय अवक्षेप। अविलेय का मतलब क्या होता है? अविलेय का मतलब है कि जो किसी में घुलता नहीं है, जो किसी में घुलता नहीं है, जो किसी में घुलता नहीं है। और अवक्षेप का मतलब क्या होता है? अवक्षेप का मतलब होता है आपका ठोस पदार्थ, ठोस पदार्थ जो कैसा है? जो अघुलनशील है, जो कैसा है? अघुलनशील है। तो यहाँ पर जो बेरियम सल्फेट है वो सफेद अविलेय अवक्षेप के रूप में प्राप्त होता है, इसीलिए इस अभिक्रिया को हम अवक्षेपण अभिक्रिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अवक्षेपण अभिक्रिया भी कहते हैं। ये प्रश्न भी कई बार परीक्षा में पूछा गया कि अवक्षेपण अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो ऐसी अभिक्रिया जिसमें उत्पाद के निर्माण के साथ साथ किसका निर्माण होता है? अवक्षेप का निर्माण भी होता है, उसे कहते हैं अवक्षेपण अभिक्रिया। अगर मैं द्विविस्थापन अभिक्रिया के लिए एक सामान्य सूत्र की बात करूं तो वो कुछ ऐसा होगा, जैसे A B plus C D, तो ए किसके साथ अभिक्रिया कर लेगा? डी के साथ आयनों का आदान प्रदान करेगा, और बी किसके साथ आयनों का आदान प्रदान करेगा? सी के साथ। तो क्या बनेगा? A D plus C B बनेगा। ये बिल्कुल जनरल फॉर्मूला है। कुछ और उदाहरण दिए हुए हैं, जैसे ये तो अभी हमने डिस्कस कर दिया ऊपर। दूसरा, सोडियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ हो रही है, तो क्या बन रहा है? सोडियम सल्फेट और जल बन रहा है। फिर NaCl सोडियम क्लोराइड की अभिक्रिया AgNO3 सिल्वर नाइट्रेट के साथ हो रही है, तो क्या बन रहा है? सिल्वर क्लोराइड बन रहा है और क्या बन रहा है? आपका सोडियम नाइट्रेट बन रहा है। फिर बेरियम क्लोराइड की अभिक्रिया H2SO4 के साथ हो रही है, तो बेरियम सल्फेट बन रहा है और HCl बन रही है। फिर बेरियम क्लोराइड की अभिक्रिया पोटेशियम सल्फेट के साथ हो रही है, तो बेरियम सल्फेट बन रहा है और पोटेशियम क्लोराइड बन रहा है। तो ये सब किसके उदाहरण है? द्विविस्थापन अभिक्रिया के। यहाँ पर सिंपल आपको इतना याद रखना है कि यहाँ पर उत्पाद का जो निर्माण है वो दो यौगिकों के बीच आयनों के आदान प्रदान से होता है, इस वजह से कौन सी अभिक्रिया है? द्विविस्थापन अभिक्रिया। अगला है उपचयन और अपचयन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? उपचयन और अपचयन अभिक्रिया। तो देखो उपचयन अभिक्रिया में क्या होगा? तो जो आपकी उपचयन अभिक्रिया है इसमें ऑक्सीजन में क्या होगी? ऑक्सीजन में वृद्धि होगी।
और हाइड्रोजन में क्या होगी? कमी होगी, हाइड्रोजन में कमी। वही लिखा हुआ है, जब किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की क्या होती है? वृद्धि होती है और हाइड्रोजन की क्या होती है? कमी होती है, तो वहां पर कौन सी अभिक्रिया होती है? उपचयन अभिक्रिया। जैसे यहाँ पर कार्बन के साथ ऑक्सीजन का क्या हो रहा है? योग हो रहा है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन में वृद्धि हो रही है, अतः ये उपचयन अभिक्रिया है। दूसरे में कॉपर के साथ ऑक्सीजन का योग हो रहा है, क्या बन रहा है? कॉपर ऑक्साइड, अतः ये भी उपचयन अभिक्रिया है। तीसरे में, तीसरी अभिक्रिया में आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर हाइड्रोजन के साथ क्या हो रहा है? ऑक्सीजन का योग हो रहा है, तो ये कौन सी अभिक्रिया है? ये अभिक्रिया आपकी है उपचयन अभिक्रिया। तो उपचयन अभिक्रिया में आपको याद रखना है इतनी सी बात है कि यहाँ पर ऑक्सीजन में वृद्धि होगी और हाइड्रोजन में क्या होगी? कमी होगी। ठीक, और उपचयन और जो अपचयन है, यानी ऑक्सीजन में कमी और ऑक्सीजन में वृद्धि और हाइड्रोजन में कमी, ये दोनों सदैव और सदैव कहां पर होगी? अभिकारक में। कहां पर होगी? अभिकारक में। आपको उत्पाद में कभी भी नहीं देखना। उपचयन और अपचयन अभिक्रिया सदैव और सदैव कहां पर देखनी है आपको? अभिकारक में। ये अभिकारक में क्या हो रही है? ऑक्सीजन में वृद्धि हो रही है अथवा हाइड्रोजन में कमी हो रही है। इन दोनों में से अगर कुछ भी हो रहा है तो वहां पर क्या होगा? उपचयन होगा। फिर बात है अपचयन, इसका उल्टा अपचयन में क्या होगा? अपचयन में आपके ऑक्सीजन में क्या होगी? ऑक्सीजन में कमी होगी और हाइड्रोजन में क्या होगी? हाइड्रोजन में आपकी वृद्धि होगी। वही बात लिखी हुई है, जब किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास यानी कमी होती है और हाइड्रोजन की क्या होती है? वृद्धि होती है, तो वो अभिक्रिया कौन सी होती है? अपचयन अभिक्रिया। जैसे यहां पर देखो इस चित्र में कॉपर ऑक्साइड, देखो कॉपर ऑक्साइड में ऑक्सीजन क्या हो रही है? कम हो रही है, तो इसका क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है। लेकिन हाइड्रोजन के साथ क्या हो रही है? ऑक्सीजन जुड़ रही है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ पर उपचयन हो रहा है। तो इस अभिक्रिया में जो कॉपर ऑक्साइड है CuO, ये किसमें अपचयित हो रहा है? ये कॉपर में अपचयित हो रहा है, यानी ऑक्सीजन को छोड़ रहा है, त्याग रहा है और क्या बन रहा है? कॉपर। और हाइड्रोजन में ऑक्सीजन का योग होकर क्या बन रहा है? जल बन रहा है। तो इस अभिक्रिया में उपचयन और अपचयन अभिक्रिया दोनों एक साथ हो रही है। तो इस अभिक्रिया को हम रेडॉक्स रिएक्शन के नाम से भी जानते हैं। कौन सी अभिक्रिया के नाम से? रेडॉक्स अभिक्रिया के नाम से भी जानते हैं। ये काफी महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो ऐसी अभिक्रिया जिसमें उपचयन और अपचयन अभिक्रिया दोनों एक साथ संपन्न होती है उसे हम रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। ठीक, आगे बात करें दैनिक जीवन में जो उपचयन अभिक्रिया है उनका प्रभाव। उपचयन मतलब ऑक्सीजन का योग और हाइड्रोजन की कमी, ऑक्सीजन का योग एवं हाइड्रोजन में कमी। तो हमारे दैनिक जीवन में इन उपचयन अभिक्रियाओं का क्या प्रभाव देखने को मिलता है उसको हम समझेंगे। तो पहला प्रभाव है संचारण। क्या है? संचारण। पहले हम केवल इनकी परिभाषा जानते हैं, आगे हम विस्तार से समझेंगे। तो संचारण का मतलब क्या होता है कि जब कोई धातु ऑक्सीजन, आर्द्रता या अम्ल आदि के संपर्क में आती है तो उस धातु की जो ऊपरी परत है वो धीरे धीरे कमजोर और कैसी होती है? संचारित होने लगती है। इसे कहते हैं संचारण। जब कोई धातु अम्ल, ऑक्सीजन, आर्द्रता अथवा नमी के संपर्क में आती है तो उस धातु की जो ऊपरी परत है वो धीरे धीरे कमजोर यानी नष्ट होना शुरू हो जाती है, इसे कहते हैं संचारण। दूसरा है विकृत गंधिता। तो जो वसा युक्त और जो तेलीय खाद्य सामग्री होती है, वसा युक्त और तेल से बनी हुई जो खाद्य सामग्री है वो वायु के संपर्क में आने पर क्या हो जाती है, उपचयित हो जाती है, जिसकी वजह से उन पदार्थों का स्वाद और गंध दोनों क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। इसे कहते हैं विकृत गंधिता। क्या कहते हैं? विकृत गंधिता। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि दैनिक जीवन में उपचयन अभिक्रियाओं के हमें दो प्रभाव देखने को मिलते हैं। पहला संचारण, जिसमें जब कोई धातु अम्ल, नमी अथवा आर्द्रता के संपर्क में आती है तो धातु की ऊपरी परत धीरे धीरे कमजोर होकर नष्ट होना शुरू हो जाती है, उसे कहते हैं संचारण, जैसे लोहे पर जंग लगना। और दूसरा है विकृत गंधिता, कि जब कोई वसा युक्त अथवा तेल से बनी हुई सामग्री वायु के संपर्क में आती है तो वायु के संपर्क में आने पर ऑक्सीजन के साथ योग होने से उसके स्वाद और गंध में क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है, उसे कहते हैं विकृत गंधिता। अब देखें संचारण के उदाहरण देखते हैं। तो संचारण क्या था, अभी हमने देखा कि जब कोई धातु ऑक्सीजन, आर्द्रता या अम्ल आदि के संपर्क में आती है तो धातु की जो ऊपरी परत है वो कमजोर और क्या होती है, संचारित हो जाती है। अब इसके उदाहरण क्या है देखो, जैसे लोहे की वस्तुओं पर जंग लगना, चांदी की ऊपरी परत ऊपर काली परत का जमना, तांबे के ऊपर हरी परत का चढ़ना, ये सब संचारण के ही उदाहरण हैं। ठीक है, लोहे की वस्तुओं पर जंग लगना, चांदी की वस्तुओं या चांदी से बने आभूषणों का धीरे धीरे काले पड़ना और तांबे से बनी हुई वस्तुओं का धीरे धीरे हरा पड़ना, उनका मलिन होना, ये सब आपके संचारण के उदाहरण हैं। अब देखो पहला उदाहरण है जो परीक्षा में कई बार पूछा जाता है कि चांदी के जो आभूषण हैं वो कुछ समय के बाद, चांदी से बने जो आभूषण हैं वो कुछ समय के बाद मलिन क्यों हो जाते हैं। तो देखो कि जब चांदी को खुली हवा में कुछ दिनों के लिए छोड़ दिया जाता है तो वह कैसी हो जाती है, काली हो जाती है। इस प्रक्रिया के अंतर्गत जो चांदी है वो वायु में उपस्थित सल्फर के साथ रासायनिक अभिक्रिया करती है। क्या करती है? वायु में उपस्थित सल्फर के साथ रासायनिक अभिक्रिया करती है। फलस्वरूप क्या बनता है? सिल्वर सल्फाइड उत्पाद के रूप में बनता है। क्या बनता है? सिल्वर सल्फाइड बनता है उत्पाद के रूप में। और इस सिल्वर सल्फाइड की वजह से ही ये जो चांदी की ऊपरी परत है वो हमें काली नजर आती है, यानी जो ऊपर ये काली परत है वो सिल्वर सल्फाइड की ही परत बनी होती है। तो हमने यह क्या देखा कि जब चांदी को कुछ समय के लिए खुले में रखा जाता है अथवा हवा में रखा जाता है तो ये वायुमंडल में मौजूद सल्फर के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाती है, सिल्वर सल्फाइड। और सिल्वर सल्फाइड की बनने की वजह से ही चांदी के ऊपर काली परत जमा हो जाती है। जैसा कि आपको चित्र में यहाँ पर दिख रहा है कि जो ये आभूषण है इसके ऊपर ये जो काली परत है, ये जो काला काला रंग आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या है, ये आपका सिल्वर सल्फाइड है। क्या है? सिल्वर सल्फाइड है।
तो देखो अभिक्रिया दी हुई है कि जब सिल्वर की अभिक्रिया, सिल्वर की अभिक्रिया किसके साथ हो रही है? सल्फर गैस के साथ, तो क्या बन रहा है? Silver sulphide. और इस सिल्वर सल्फाइड के बनने की वजह से ही चांदी से बने जो आभूषण हैं वो कुछ समय बाद कैसे पड़ जाते हैं? काले पड़ जाते हैं। आगे बात करें, आगे संचारण का दूसरा उदाहरण है कॉपर का, कि जो तांबे से बनी वस्तुएं होती है वो कुछ समय के बाद मलिन क्यों हो जाती है। तो कॉपर को कुछ दिनों के लिए खुली हवा में छोड़ दिया जाए तो उस पर हरे रंग की क्या हो जाती है? परत चढ़ जाती है। इस प्रक्रिया में जो कॉपर है वो वायु में मौजूद आपके कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया करके क्या बनाता है? आपका कॉपर कार्बोनेट बनाती है। क्या बनाती है? Copper carbonate. और कॉपर कार्बोनेट के बनने की वजह से ही ये जो आपको तांबे के ऊपर हरे रंग की परत नजर आती है, वो हरे रंग की जो परत है वो किसकी परत होती है? वो हरे रंग की परत आपकी कॉपर कार्बोनेट की ही परत होती है। हरे रंग की जो परत है वो इसी कॉपर कार्बोनेट की होती है। तो आपको याद रखना है कि जब कॉपर को कुछ दिनों के लिए वायु में खुला छोड़ा जाता है तो ये आर्द्र किसके साथ? कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके, आर्द्र कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके उत्पाद के रूप में क्या बनाता है? Calcium carbonate, sorry copper carbonate. क्या बनाती है? Copper carbonate, copper carbonate. और ये कॉपर कार्बोनेट की जो परत है वो कैसी होती है? हरे रंग की परत होती है। और इस वजह से ही हमें तांबे के बने जो आपके आभूषण होते हैं या जो बर्तन होते हैं वो धीरे धीरे हमें भूरे रंग की चमक को खोकर कैसे दिखाई देने लगते हैं? आपके हरे रंग के दिखाई देने लगते हैं। ये सब किसके उदाहरण है? ये सब संचारण के कारण ही होता है। तीसरा है लोहे पर जंग लगना। तो लोहे को वायु में खुला छोड़ देने पर इसके ऊपर भूरे रंग की परत चढ़ जाती है। इस प्रक्रिया को सामान्य भाषा में हम क्या कहते हैं? जंग लगना कहते हैं। यह भी किसका उदाहरण है? संचारण का ही उदाहरण है। तो जब देखो फेरस की अभिक्रिया किसके साथ होती है? ऑक्सीजन के साथ। तो फेरस के साथ ऑक्सीजन का योग होगा, क्या बनेगा? Ferric oxide. क्या बनेगा? Ferric oxide. और इस फेरिक ऑक्साइड के बनने की वजह से ही लोहे के ऊपर क्या लगता है? जंग लगता है। और इसे ही साधारण भाषा में हम क्या कहते हैं? जंग कहते हैं, है ना। तो यहाँ पर देखो फेरस के साथ ऑक्सीजन का क्या हो रहा है? योग हो रहा है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है? ऑक्सीकरण अभिक्रिया हो रही है। कौन सी अभिक्रिया हो रही है? ऑक्सीकरण अभिक्रिया हमें देखने को मिल रही है। आगे बात करें संचारण से बचाव, किन किन तरीकों की मदद से हम धातुओं को नष्ट होने से बचा सकते हैं। तो पहला तरीका है कि धातुओं की सतह पर क्या करके, पेंट करके, धातुओं की सतह पर हम पेंट करके धातुओं को कुछ हद तक संचारण से बचा सकते हैं। क्योंकि धातुओं के ऊपर अगर हम पेंट कर देंगे तो धातुओं की जो खुली सतह है उसका संपर्क डायरेक्ट वायुमंडल से नहीं होगा और उस पर जंग लगने की घटना आसानी से नहीं होगी। दूसरा, धातुओं की सतह पर तेल लगाकर। तीसरा, लोहे की बनी वस्तुओं पर जस्ते की पतली परत चढ़ाकर।
चौथा, धातुओं पर क्रोमियम लेपन करके। पांचवा उपाय, एनोडीकरण अथवा मिश्र धातु बनाकर लोहे को जंग लगने से बचा सकते हैं। और अगला, यशद लेपन, विद्युत लेपन अथवा पेंट करके संचारण से धातुओं को बचाया जा सकता है। तो ये कुछ तरीके हैं जिनकी मदद से हम धातुओं की जो ऊपरी सतह है उसको संचारण से नष्ट होने से बचा सकते हैं। लोहे पर, धातु से भी बनी वस्तुओं पर पेंट करके, तेल अथवा ग्रीस लगा के, जस्ते की पतली परत चढ़ा के, क्रोमियम का लेपन करके अथवा मिश्र धातु बनाकर, ये कुछ तरीके हैं जिनकी मदद से हम संचारण से बचाव कर सकते हैं। आगे एक प्रश्न है, यशद लेपन अथवा गैल्वेनीकरण किसे कहते हैं? तो लोहे, इस्पात और अन्य धातुओं की जंग से सुरक्षा करने के लिए इन धातुओं की सतह पर जस्ते की पतली परत चढ़ाई जाती है और जस्ते की पतली परत चढ़ाने की इस विधि को कहते हैं यशद लेपन अथवा गैल्वेनीकरण। और जस्ते की परत के नष्ट हो जाने के बाद भी यशद लेपित वस्तु को जंग के कारण कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। यानी लोहे, इस्पात अथवा अन्य धातुओं को जंग से बचाने के लिए उन पर जस्ते की पतली परत चढ़ाने की जो प्रक्रिया है उसे कहते हैं हम यशद लेपन अथवा गैल्वेनीकरण। ठीक, अगला बिंदु है विद्युत लेपन किसे कहते हैं? तो विद्युत धारा के द्वारा धातुओं पर लेपन करने की जो विधि है उसे कहते हैं विद्युत लेपन। विद्युत धारा की मदद से धातुओं के ऊपर लेप चढ़ाने की जो प्रक्रिया है उस विधि को कहते हैं विद्युत लेपन। अब इसके उपयोग क्या क्या है? तो विद्युत लेपन की प्रक्रिया के द्वारा सस्ती धातु की वस्तुओं पर सोने, सोने अथवा चांदी जैसी बहुमूल्य धातु की पतली परत चढ़ाकर क्या बनाए जाते हैं? आभूषण बनाए जाते हैं। विद्युत लेपन की प्रक्रिया की मदद से ही जो सस्ती धातु की बनी वस्तुएं होती है उन पर चांदी अथवा सोने की परत चढ़ाकर महंगे क्या बनाए जाते हैं? मूल्यवान अथवा महंगे आभूषण बनाए जाते हैं। दूसरा, विद्युत लेपन की प्रक्रिया का उपयोग करके धातु अयस्क से शुद्ध धातु प्राप्त की जाती है। तीसरा उपयोग, खाद्य पदार्थों के भंडारण के लिए उपयोग में लाए जाने वाले लोहे के डिब्बों पर टीन का क्या किया जाता है? टीन का विद्युत लेपन किया जाता है ताकि खाद्य पदार्थ लोहे के संपर्क में न आए और लंबे समय तक सुरक्षित बने रहें। तो ये विद्युत लेपन के तीन महत्वपूर्ण उपयोग हैं। आगे बात करें विकृत गंधिता। तो जो वसा युक्त और जो तेल से बनी हुई खाद्य सामग्री होती है वो जब वायु के संपर्क में आती है तो क्या हो जाती है? उपचयित हो जाती है, यानी उनके साथ ऑक्सीजन का योग हो जाता है, जिसकी वजह से उनके स्वाद और गंध दोनों में क्या हो जाता है? परिवर्तन हो जाता है। इसे कहते हैं विकृत गंधिता। क्या कहते हैं? विकृत गंधिता। अब इसको रोकने के उपाय क्या है? पहला है प्रति ऑक्सीकारक का उपयोग करके, यानी जो ऑक्सीजन को मिलने से रोक सके।
दूसरा, वायुरोधी बर्तन में खाद्य सामग्री को रखकर हमें तेल और वसा युक्त चीजों को ऐसे ऐसे बर्तन के अंदर रखना चाहिए जो कैसे हो, वायुरोधी हो। जैसे आपने देखा होगा जैसे अचार वगैरह होते हैं, अचार जैसे पदार्थों को कांच के बने डिब्बों के अंदर फिट रखा जाता है ताकि वायु के साथ इनका कोई संपर्क ना हो और वो लंबे समय तक सुरक्षित बने रहे। तीसरा, जो आपकी चिप्स की थैलियां वगैरह होती है उनमें वायु के स्थान पर किसका उपयोग किया जाता है, ऑक्सीजन के स्थान पर नाइट्रोजन गैस भरी जाती है ताकि उनका ऑक्सीजन के साथ कम से कम संपर्क हो और वो लंबे समय तक सुरक्षित बनी रहे। फिर अगला है शीतलन के द्वारा। तो ये कुछ तरीके हैं विकृत गंधिता को रोकने के, यानी कि पदार्थों को यदि हमें लंबे समय तक सुरक्षित बनाए रखना है तो पहला तरीका है प्रति ऑक्सीकारक का उपयोग करके, यानी जो उस पदार्थ को ऑक्सीजन से अभिक्रिया होने से रोक सके। दूसरा, वायुरोधी बर्तन का उपयोग करके, हम ऐसे बर्तन का उपयोग करें जो बिल्कुल वायुरोधी हो, जहां पर ऑक्सीजन का जो प्रभाव है या जो ऑक्सीजन की उपस्थिति है वो बिल्कुल न के बराबर हो। तीसरा, हम किसी भी चिप्स अथवा उस पात्र में वायु के स्थान पर वायु को हटा के हम किसका उपयोग करें, नाइट्रोजन गैस का। और तीस चौथा उपयोग है या चौथा जो आपका उपाय है वो है शीतलन के द्वारा। इन तरीकों की मदद से हम किसी भी पदार्थ को लंबे समय तक सुरक्षित बनाए रख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह हमने आपके अध्याय एक रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण की संपूर्ण व्याख्या बहुत अच्छे से पढ़ ली है। उम्मीद करता हूं पूरा चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें, लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आप लोग अगर मेरा सपोर्ट नहीं करेंगे तो मैं भी आपके लिए इतनी मेहनत नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि आप लोगों का जो प्यार है, आप लोगों का जो प्रेम है, वही प्यार और प्रेम मुझे और ज्यादा मेहनत करने के लिए क्या करता है, प्रोत्साहित करता है। तो जितनी मेहनत आप कर रहा हूं, उम्मीद करना है आप भी मेहनत उतनी ही करेंगे और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को शेयर करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।